Prime Time बुलेटिन के प्रायोजक हैं।
Earth Skin and Fitness Centre
Bharat का पहला व एकमात्र QAI accredited centre.
US FDA and European Union approved equipments. Earth Building, Madhuban, Udaipur.
नमस्कार, मैं हूँ चंदन सिंह देवड़ा और आप देख रहे हैं news 91 Rajasthan. Prime time bulletin में आपका स्वागत है। प्रदेश और संभाग की ताज़ा खबरों के लिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएँ। चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले नजर डालें तब तक की टॉप हेडलाइंस।
हेडलाइन के प्रायोजक हैं।
डॉक्टर अनुष्का विधि महाविद्यालय कानून के क्षेत्र में अपना मुकाम बनाए।
Pratap Nagar transport Nagar airport road Udaipur.
Udaipur में गली गली चल रहा सट्टे का अवैध खेल, पुलिस की मिलीभगत या मामूली कार्रवाई से बुलंद सटोरियों के हौसले, आम जन ने भोपालपुरा इलाके का वीडियो बना किया वायरल। मोबाइल और दूसरे इलेक्ट्रिक डिवाइस से बच्चों में हो रही आंखों की बीमारी, नेत्र चिकित्सक चिंतित, सरकार पाठ्यक्रम के जरिए स्कूल में करेगी जागरूक। बेगरिया पुलिस ने पकड़े दो गांजा तस्कर, नाकाबंदी के दौरान बरामद हुआ तीन किलो से ज्यादा गांजा, राजसमंद के रहने वाले हैं दोनों तस्कर। और कलेक्टर की जनसुनवाई में पहुंचे कई परिवादी, राहत का आश्वासन, लेकिन काम हो तब बने बात। उदयपुर में सट्टे का कारोबार इतना फल फूल चुका है कि गली गली में सट्टा खिलाया जा रहा है। अवैध रूप से चल रहे इस सट्टे के कारोबार को लेकर पुलिस को भी जानकारी रहती है, लेकिन बार-बार शिकायतें होने के बावजूद भी कभी-कभार पुलिस कार्रवाई करती है। कई बार ऐसे कॉलोनियों के अंदर और ऐसे सार्वजनिक स्थानों पर भी चोरी छिपे सट्टे का काम चलता है, जैसे में आम जन को, वहाँ के स्थानीय लोगों को काफ़ी परेशानी होती है, वो शिकायत भी करते हैं, लेकिन सटोरियों पर कोई कार्रवाई नहीं हो पाती है। उदयपुर में सट्टे का कारोबार पिछले कुछ समय से जिस कदर बढ़ा है, उसे देखते हुए तो कई युवा इसकी लत के कारण अपने परिवार की गाड़ी कमाई सट्टे में हार रहे हैं। भोपालपुरा इलाके में एक व्यक्ति ने मोबाइल से एक वीडियो बनाया जिसमें सट्टे का खेल चल रहा है और उसने ये मीडिया को भेजा। पुलिस देखें, भोपालपुरा थाना पुलिस खासतौर पर इस पर गौर करे और इन सटोरियों के खिलाफ कार्रवाई करे। उदयपुर में पिछले कुछ समय से ऑनलाइन सट्टा कारोबार के साथ साथ ऑफलाइन सट्टा कारोबार भी खूब चल रहा है, जिसे सटोरियों की भाषा में मटका कहते हैं। इस कारोबार पर लगाम लगाने का काम पुलिस का है, लेकिन कई दफ़े ऐसा सुनने में आता है कि पुलिस की मिलीभगत के बगैर इस तरीके से अवैध रूप से खुले में सट्टा कारोबार कैसे चलता है। भोपालपुरा थाना क्षेत्र का शास्त्री सर्कल कब्रिस्तान का एक इलाका है, जहां पर एक व्यक्ति ने वीडियो बनाकर मीडिया में शेयर किया है, जिसमें आप देखिए कि यहां पर सट्टा खेला जा रहा है और इसमें कई लोग हैं। जागरूक नागरिक द्वारा ये वीडियो बनाकर मीडिया ऑफिसेज में शेयर किया गया। शास्त्री सर्कल कब्रिस्तान के पास खुलेआम सट्टा का यह खेल चल रहा है।
लेकिन संबंधित थाना पुलिस इस ओर कोई कार्रवाई अभी तक नहीं कर पाई है। ये पुलिस की कार्रवाई पर सवाल या निशान भी खड़ा करता है। खुलेआम यहाँ पर सट्टे का कारोबार चलता है, पर्चियाँ बनती है, पैसों का लेन देन होता है, लेकिन शायद जिम्मेदार जानकर भी अनजान नजर आ रहे हैं। आने जाने वाले राहगीरों को इससे परेशानी है, महिलाओं को इससे परेशानी है। हालांकि वो परिवार काफ़ी दुखी हैं जिनके परिवार के सदस्य सट्टा खेलते हैं। खास तौर पे जो लोग इस सट्टे के कारोबार के दलदल में धंस गए हैं, उनकी पत्नियां हों चाहे बच्चे हों, वो काफ़ी बर्बादी की राह पर गुजर रहे हैं। ऐसे में पुलिस को चाहिए कि सटोरियों के खिलाफ, इनके आकाओं के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की जाए और इस तरीके के सट्टे के खेल को रोका जाए तो उदयपुर के कई परिवार बर्बादी से बच सकते हैं।
ओ गॉड स्नेहा, सो डर्टी। मैं तो अपने आप को साफ रखना पसंद करती हूँ।
टॉयलेट कौन साफ करेगा? तेरी माँ? वाइटिक्स टॉयलेट क्लीनर रखे टॉयलेट को हमेशा clean and fresh. Whitex homes, clean homes.
Udaipur ophthalmological society और अलकनयन मंदिर आई इंस्टीट्यूट के संयुक्त तत्वावधान में प्रतापनगर स्थित अलकनयन मंदिर हॉस्पिटल में एक पीजी करियर काउंसलिंग सेमिनार का आयोजन किया गया। इसमें उदयपुर के छह मेडिकल कॉलेज सहित निजी चिकित्सालयों के सौ से अधिक चिकित्सक, रेजिडेंट चिकित्सक सहित देश भर के डेढ़ सौ से अधिक चिकित्सक ऑनलाइन जुड़े और सेमिनार में अपने अनुभवों को साझा किया। इस सेमिनार में बोलते हुए नई दिल्ली एम्स के आरपी सेंटर के चीफ और ऑल इंडिया ऑप्थल्मोलॉजी सोसाइटी के vice president doctor J S Titiyal ने कहा कि देश में 10 वर्ष अंधता रोगियों का प्रतिशत जहां 1.6 था, वहीं अब यह गिरकर मात्र 0.34 प्रतिशत रह गया है। लेकिन इसके बावजूद विश्व के सर्वाधिक अंधता रोगी भारत में पाए जाते हैं। इससे भारत चिंतित है और सरकार भी अंधता निवारण के लिए रोगियों की स्क्रीनिंग कर अंधता का पता लगाने और आमजन को इस रोग के प्रति जागरूक करने का कार्य कर रही है। उन्होंने कहा कि मोबाइल और अन्य इलेक्ट्रिक उपकरणों के कारण बच्चों में बढ़ रहे मायोपिया रोग की रोकथाम के लिए केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय देश के सभी स्कूलों में बच्चों के लिए एक घंटे के आउटडोर एक्टिविटी अनिवार्य रूप से लागू करने पर विचार कर रहा है। इससे बच्चों की आंखों के साथ साथ पूरी फिजिकल ग्रोथ पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। सरकार रोगियों के नज़दीक के नंबरों का चश्मा स्वयंसेवी संस्थाओं के सहयोग से दिए जाने पर विचार कर रही है। सरकार नई हेल्थ पॉलिसी ला रही है। पचास वर्ष से कम आयु के लोगों की आंखों के कॉर्निया में सफ़ेदी आने पर अंधता बढ़ रही है। उन्होंने ये भी कहा कि काला पानी, मोतियाबिंद, मधुमेह के कारण होने वाले नेत्र रोग के प्रति जागरूकता बढ़ाई जा रही है। आशा वर्कर्स का इसमें सहयोग लिया जा रहा है। नीति आयोग की ओर से बच्चों में मायोपिया रोग की रोकथाम को लेकर प्रयास किए जा रहे हैं। डॉक्टर टिटियाल ने कहा कि गांवों में चिकित्सकों और संस्थाओं की कमी होने के कारण वहां अंधता का प्रतिशत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अलखनयन मंदिर आई इंस्टीट्यूट के निदेशक डॉक्टर एल एस जाला ने कहा कि रेजिडेंट डॉक्टर्स को नेत्र रोग के क्षेत्र के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई है। उन्होंने बताया कि उन्हें आगे किस क्षेत्र में काम करना है और नेत्र रोग के किस क्षेत्र में अपना भविष्य को उन्हें देखना है। डॉक्टर टिटियाल ने कहा कि अलखनयन मंदिर नेत्र चिकित्सालय में विश्व की सबसे latest optical biometer MRGOS and Orion for digital cataract surgery machine का उद्घाटन हो चुका है। यहाँ पर कई लोगों को लाभ मिलेगा।
जहाँ तक अंधता का सवाल है, आप जानते ही हैं भारत देश जो है ये माना जाता है कि सबसे ज़्यादा अंधता से पीड़ित लोग जो है हमारे देश में ही है पूरे दुनिया के। उसमें सबसे ज़्यादा जो कारण है वो मोतियाबिंद है। अभी भी इतने सालों के बाद भी जो है मोतियाबिंद नंबर वन कारण है अंधता फैलाने में हमारे देश में। और यदि हम 50 साल के ऊपर या 50 साल के नीचे की पॉपुलेशन देखें तो उसमें मोतियाबिंद नंबर वन तो है, 50 साल के नीचे वाले में जो है जो आगे की पुतली होती है जिसे हम कॉर्निया कहते हैं, उसमें जब सफ़ेदी आ जाती है या उसका फंक्शन ख़राब हो जाता है, उसके कारण से अंधता हो रही है। और साथ में स्कूल के बच्चों में मायोपिया का जो है प्रभाव बहुत बढ़ता जा रहा है, डायबिटिक रेटिनोपैथी से ब्लाइंडनेस बढ़ रही है, काला मोती की बीमारी जो है बढ़ती जा रही है हमारे सोसाइटी में। तो इसमें सरकार के तरफ से बड़े सारे योजनाएं आ रहे हैं जो कि दो तीन फेजेस में करने पड़ते हैं। पहला काम होता है स्क्रीनिंग करना। हम पूरे देश में इन सारी बीमारियों की स्क्रीनिंग करते हैं, सर्वे कर रहे हैं, जिससे कि पता चल जाए कि किस डिस्ट्रिक्ट में या किस प्रांत में किस तरह की बीमारियां सबसे ज़्यादा हैं और किस तरह से इन मरीजों का जो है इलाज कर सकें जिससे कि इनकी बीमारी ठीक हो सके। और साथ में एजुकेशन जो हम कहते हैं कि अवेयरनेस कराना बहुत ही ज़रूरी है। उसमें काला मोतिया का अवेयरनेस, डायबिटीज़ से पीड़ित होने का अवेयरनेस और मोतियाबिंद का ऑपरेशन करने का अवेयरनेस कर रहे हैं। रिसेंटली जो है पूरे देश में जो आशा वर्कर्स हैं उनकी हम ट्रेनिंग कर रहे हैं कि वो मोतियाबिंद का स्क्रीनिंग कर सके गांव-गांव में और उन लोगों को डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ला करके ऑपरेशन करा दें। तो उसके साथ इंसेंटिव भी हम उनको साथ में जोड़ रहे हैं जिसके ये काम जो है, ये मुहिम जो है हम ठीक से चला पाएँ। और तीसरा सबसे बड़ी जो एक आजकल जो पूरी नीति आयोग की तरफ से भी जोर इसमें लग रहा है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से भी, कि बच्चों में मायोपिया का प्रोग्रेशन कैसे रोका जाए, क्योंकि हम देखते हैं कि धीरे धीरे मायोपिया बच्चों में बढ़ती जा रही है। एक तो आप देखते हैं कि पास का काम, पढ़ने का काम ज़्यादा हो गया है, ऑनलाइन टीचिंग हो गई है, मोबाइल फ़ोन्स और जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसके कारण से आंखों में बहुत ज़ोर पड़ रहा है। तो उसमें स्कूल में vision screening, proper glasses prescription और जो है एक हेल्दी लाइफ के लिए जोर लगा रहे हैं कि स्कूल एजुकेशन मिनिस्ट्री की तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि एक घंटे का ऑफ टाइम आउटडोर एक्टिविटी के लिए हर स्कूल में मैंडेटरी करना पड़ेगा, जिससे कि जो है बच्चे की जो है आँखों की नहीं, पूरे फिजिकल ग्रोथ में भी उसका असर पड़ेगा। और एक उम्र होती है जिसे प्रेसबायोपिया कहते हैं, जिसे पास की चश्मा लग जाती है चालीस साल की उम्र के ज़्यादा में। उसके लिए भी सरकार के तरफ से हम कोशिश कर रहे हैं कि इन लोगों को फ्री में पास के चश्मे का जो है दिया जाए किसी एनजीओ के द्वारा या किसी संस्था के द्वारा, क्योंकि ये संख्या हमारे देश में बहुत ज़्यादा है। करोड़ों लोग हैं जिनको चश्मे की ज़रूरत पड़ सकती है और चश्मे लगाने के बाद उनको साफ दिखाई देगा। बड़े सारे लोगों के इसके बारे में पता भी नहीं चलता है। तो जो नई पॉलिसी, हेल्थ पॉलिसी आ रही है, उसमें ये सब निदान का प्रोग्राम चल रहा है। सबसे प्राइमरी जो हमारा एरिया है, कंसर्न है, वो है प्रिवेंशन में कैसे रोकथाम किया जाए इन सब बीमारियों का, जिससे कि जो है अंधता की जो है कमी हो जाए हमारे देश में। ग्रामीण क्षेत्रों में आप जानते हैं कि हमारे देश में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन डॉक्टरों की और संस्था की दोनों की कमी है। आप देखते हैं बड़े-बड़े शहरों में बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स हैं, डॉक्टर्स हैं, लेकिन ये सिमिलर फैसिलिटी जो है प्राइमरी एरिया या गांव में इसकी कमी है। तो इसलिए जो है दो चीज़ें सरकार इसमें करना चाहती है। एक तो जो है टेलीमेडिसिन सिस्टम लाना चाहती है, जिससे कि हम गांव-गांव के लोगों को जो है टेलीमेडिसिन के द्वारा जोड़ें, जिससे वो बीमारी का पता चल जाए और उसका इलाज कहाँ पर कराना है, कैसे कराना है, इसके बारे में सुविधा उनको प्रदान करें। देखो, पोलियो प्रोग्राम जो है भारत देश का पिछले इंडिपेंडेंस के बाद सबसे सक्सेसफुल प्रोग्राम रहा है और ये बहुत ही मैसिव लेवल में घर घर में जाके किया गया था और इसमें जो है एनजीओ, सरकारी तंत्र और जो है लोकल संस्था ने काम किया, जिससे इसका जो है फ़ायदा पूरे हमारे समाज को मिला है। जहाँ तक अंधता है, ये ऐसी बीमारी है जिसके बहुत सारे कारण हैं और अलग तरह की बीमारियाँ हैं और हर क्षेत्र में कभी-कभी अलग-अलग तरह की बीमारी की ज़्यादा फैलाव है। इसीलिए सरकार ये चाहती है कि सबसे पहला काम इसमें अवेयरनेस बढ़ाना है कि कैसे लोगों को पता चले कि कैसी बीमारी है, उसका इलाज कहाँ हो सकता है, कैसे हो सकता है और प्रॉपर स्क्रीनिंग हो जाए, जिससे पता चल जाए कि कौन सी बीमारी कितने मात्रा में किस जगह पर है, वहाँ पर कैसे संस्थान का हम वहाँ प्रस्ताव रखें, कैसे मैन पावर की ट्रेनिंग कराएं, कैसे हम जो है सोसाइटी को इसमें इन्वॉल्व करें, क्योंकि अवेयरनेस सोसाइटी के थ्रू ही आनी है। जब हर लोगों को पता चल जाए कि बीमारी ये है, उसका इलाज हो सकता है, तब जाके ये मुहिम जो है आगे बढ़ेगा। पिछले कई सालों में हम देखते हैं जो अंधता का जो रेट है, जो प्रिवलेंस है ब्लाइंडनेस का भारत देश में कम हुआ है। आज से 10-15 साल पहले 1.6 परसेंट था, आज के डेट में 0.34 परसेंट रह गया है। तो इसमें बहुत काम हुआ है, लेकिन जितना हमारी जो पॉपुलेशन है, मैग्नीट्यूड है, 0.3 परसेंट भी जो है बहुत ज़्यादा नंबर है। तो अभी भी इसमें बहुत ज़्यादा काम करना है। तो हर 10 साल में इसको ब्लाइंडनेस प्रिवलेंस को कम करने की जो है चेष्टा हो रही है।
आज हमारे लिए बड़ा सौभाग्य का दिन था कि हमारे साथ में डॉक्टर जे एस टिटियाल साहब, जो कि हमारे ऑल इंडिया ऑप्थेल्मोलॉजिकल सोसाइटी के वाइस प्रेसिडेंट हैं और जो आपने नाम सुना होगा RP centre All India Institute of Medical Sciences New Delhi, वहाँ के जो आई डिपार्टमेंट है उसके चीफ हैं और इसके अलावा ये डीन है रिसर्च के, जो आज की तारीख में जो हम नए जितने भी हम शोध शोध करते हैं उसमें आप उसके डीन हैं। तो आपका उदयपुर पधारना हुआ था और हमारी कल रात में मीटिंग थी उदयपुर आई सर्जन्स की और आज जो है जो लोग पीजी कर रहे हैं, हमारे यहाँ छः मेडिकल कॉलेजेस हैं और छः मेडिकल कॉलेज के करीब करीब सत्तर से अस्सी रेजिडेंट डॉक्टर्स हैं जो आगे चल के भविष्य में हिंदुस्तान के आई सर्जन्स बनेंगे। तो उनको आगे कैसे अपना लाइफ को आफ्टर डूइंग एमएस कैसे उनको आगे किस सब्जेक्ट में, आँख में भी अब छः डिपार्टमेंट हो गए तो उसमें कौन से डिपार्टमेंट में जाना है, कौन कौन से इंडिया में ऐसे संस्थान है जहाँ उनकी अच्छी ट्रेनिंग हो सकती है या अपना फ्यूचर आगे कैसे परस्यू करना है, उसकी गाइडेंस दी। और न केवल उदयपुर के ही रेजिडेंट्स को, हमने ऑनलाइन ऑल इंडिया रेजिडेंट्स और ऑल राजस्थान रेजिडेंट्स को भी ऑनलाइन कनेक्ट किया है और उन्होंने भी आपका गाइडेंस का जो लेक्चर था वो सुना है और उनसे जो सवाल थे उनके मन में वो पूछे। तो doctor Titiyal sir.
Situated in the outskirts of Udaipur, Udaipur's only CBSE affiliated school, Rana Pratap English Medium School. Peaceful and hygienic environment, free bus facility from nursery to class 3, 100% quality result, well maintained and updated library, well equipped physics, chemistry, biology and computer lab, huge playgrounds. Rana Pratap Senior Secondary School, RBSC, separate boys and girls hostels, Rana Pratap Group of Institutions, behind Petrol Pump, Bhinder, Udaipur.
Chaudhary.
अवैध मादक पदार्थों के खिलाफ चल रहे धरपकड़ अभियान के तहत बेकरिया थाना पुलिस ने एक व्यक्ति को पकड़ा है, जिससे अवैध गांजा परिवहन करने के मामले में गिरफ्तार किया गया है। अवैध मादक पदार्थों की रोकथाम को लेकर उदयपुर जिला पुलिस की ओर से विशेष अभियान चलाया जा रहा है और इसी के चलते बेकरिया थाना पुलिस ने नाकाबंदी के दौरान अवैध गांजे का परिवहन कर रहे दो युवकों को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए युवकों का नाम रूपनाथ पिता लालानाथ और राजूनाथ पिता नायुनाथ है। ये दोनों उपली ओडन के रहने वाले हैं। पकड़े गए दोनों युवकों के कब्जे से तीन किलो 200 ग्राम अवैध गांजा बरामद किया गया है। इसको लेकर प्रकरण संख्या एक सौ चालीस बटा चौबीस में धारा आठ बटा बीस एनडीपीएस एक्ट में मामला दर्ज करने के साथ ही अनुसंधान अधिकारी प्रवीण सिंह मांडवा थाना अधिकारी को बनाया गया है। आपको बता दें कि नाकाबंदी के दौरान बेकरिया थाना अधिकारी धनपत सिंह के नेतृत्व में कार्रवाई की गई, जिस पर इन दोनों युवकों को पकड़ा है। ये दोनों राजसमंद उपली ओडन के रहने वाले हैं।
Amar Ashish hospital and test baby centre Udaipur, जहां आधुनिक तकनीक से मिलता है निसंतान दंपतियों को संतान सुख। तो आज ही डायल करें अपनी खुशियों का नंबर शून्य दो नौ चार दो चार दो नौ शून्य चार चार।
GITS, your pathway to bright future. Experience a new era in technical education.
Building excellence for building a future. Geetanjali Institute of Technical Studies, Airport Road, Dabok, Udaipur, Rajasthan.
Udaipur collectorate में जिला स्तरीय जनसुनवाई गुरुवार को हुई। कलेक्ट्रेट परिसर स्थित डीओआईटीसी में जनसुनवाई हुई, जिसमें कलेक्टर के निर्देश पर एडीएम प्रशासन दीपेंद्र सिंह राठौड़ ने आमजन की परिवेदनाओं को सुना और विभिन्न विभागों के अधिकारियों और उपखंड अधिकारियों को वीसी के माध्यम से उन्हें जरूरी दिशा निर्देश दिए। बड़ी संख्या में परिवार इस जनसुनवाई में पहुंचे। कलेक्टर अरविंद कुमार पोसवाल ने भी जनसुनवाई में पहुंचकर आमजन की परिवेदनाओं को सुनते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए। आपको बता दें कि सरकार की ओर से गुरुवार को जनसुनवाई रखी जाती है, महीने में एक बार जिला स्तर पर होती है। वहीं प्रत्येक माह के प्रथम गुरुवार को पंचायत मुख्यालय पर जनसुनवाई का कार्यक्रम होता है।
A1 Senior Secondary School, a legend in school education. Co-education English medium with commerce and science stream. School aims at all-round development of children. School aims to create genuine interest for education through playway and audio-visual modes, be able to make sensible choice between right and wrong. Well-equipped physics lab, chemistry lab, biology and computer lab, spacious library and reading room, round-the-clock CCTV surveillance by the management. Admission open for nursery to 12th. A1 Senior Secondary School, 1 North Ayod, University Road, Udaipur.
Dungarpur में भी जिला स्तरीय जनसुनवाई का कार्यक्रम कलेक्टर अंकित कुमार सिंह की अध्यक्षता में हुआ। जनसुनवाई में कलेक्टर ने परिवेदनाओं को सुना और समस्याओं को तुरंत संबंधित विभागों से मिलकर निस्तारित करवाया। जनसुनवाई में कलेक्टर प्रभारी सचिव भी वीसी के माध्यम से जुड़े। इस अवसर पर जिला परिषद सीईओ मुकेश चौधरी, उपखंड अधिकारी नीरज मिश्र सहित अन्य विभागों के अधिकारी मौजूद रहे। कई लोग जनसुनवाई में अपनी परिवेदनाएं लेकर पहुंचे। इनमें से अधिकांश वे लोग थे जो पहले ही 181 पर और दूसरे प्लेटफॉर्म के जरिए अपनी शिकायत दर्ज करवा चुके थे, लेकिन उनका समाधान नहीं हो रहा था। तो जिला स्तरीय जनसुनवाई में कलेक्टर के सामने उपस्थित हुए और कलेक्टर से राहत की मांग की। इस पर जिला कलेक्टर ने संबंधित विभाग के अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी करते हुए तत्काल प्रभाव से जनसुनवाई में आने वाली परिवेदनाओं के निस्तारण के निर्देश दिए हैं।
The Omkar School, a pioneer in school education, located at very good location to grow your child with all over development. Familiar environment, 1 is to 15 student teachers ratio. We organize fancy dress, Christmas, Deepavali and sports day. Equipped good transportation facility. Admission open. The Omkar School, 116 Pratap Ji Ki Badi, Amba Mata Scheme, Udaipur.
Poonam furniture 31 वर्षों से आपकी सेवा में। Office, hospitals, hotels, college, corporate और सभी तरह के गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में टर्न की प्रोजेक्ट्स विशेषज्ञ।
पूनम फर्नीचर्स आपके लिए लाए हैं zero down payment zero percent ब्याज पर आसान ऋण योजना। घर के आँगन सा लगे ससुराल का हर कोना। पूनम फर्नीचर के बिना बिटिया ससुराल न जाए। Poonam furnitures, Hiran Magri, sector five, main road, Udaipur.
NABARD की ओर से तीन दिवसीय तरंग मेले का आयोजन निगम प्रांगण में किया जा रहा है। शुक्रवार से शुरू होने वाले इस मेले का समापन 23 जून को होगा। पत्रकार वार्ता के दौरान आयोजकों ने बताया कि इस मेले का उद्देश्य किसान उत्पादक संगठनों, जिसमें एफपीओ और स्वयं सहायता समूह को बढ़ावा देना है। मेले का मुख्य उद्देश्य एफपीओ और एसएचजीएस यानी कि स्वयं सहायता समूह को जुड़ने और बढ़ने के लिए एक मंच प्रदान करना है। तरंग मेला का उद्घाटन शुक्रवार को कलेक्टर द्वारा किया जाएगा। कार्यक्रम में एमपीयूटी के कुलपति, नाबार्ड, डीजीएम और विभिन्न विभागों के अधिकारी भाग लेंगे। आपको बता दें कि इस मेले में विभिन्न प्रकार के 50 स्टॉल लगाई जाएगी।
आपको बताते हुए अति हर्ष हो रहा है कि उदयपुर के अंदर नाबार्ड के द्वारा एफपीओ जो कि किसान उत्पादक संगठन एवं एसएचजी जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं, उनके लिए तीन दिन, तीन दिवसीय एक मेला आयोजन किया जा रहा है जिसका नाम तरंग है। यह मेला तेईस से इक्कीस से तेईस जून 2024 तक टाउन हॉल के परिसर में किया जाएगा। इसका टाइमिंग सुबह दस बजे से रात्रि दस बजे तक रहेगा। इस मेले का मुख्य मकसद है कि एफपीओ और एसएचजी जो ग्रुप्स हैं उनको एक मार्केटिंग का मंच अवेलेबल करवाने के लिए, ताकि वो उनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो कस्टमर तक पहुंच पाएँ। और जो ये प्रोडक्ट हैं ये सब अधिकतर आपको प्योर प्रोडक्ट मिलेंगे एग्रीकल्चर के, और इसके अंदर एग्रीकल्चर के अलावा दूसरे जो खाने पीने के मसाले मिलेंगे आपको, यहाँ पे पिकल्स, अचार सब रहेंगे आपके पास, फ्रूट्स के अंदर जामुन की कैंडी, आंवला की कैंडी, ये सब रहेंगी। और कुछ अपने लेदर के प्रोडक्ट्स भी लेके आ रहे हैं। कुछ एसएचजी समूह जो अपनी मूर्तियाँ और हैंडीक्राफ्ट के प्रोडक्ट हैं वो भी अवेलेबल रहेंगे। तो पूरे उदयपुर वासियों से मैं आग्रह करना चाहूँगा कि तीन दिवसीय मेले का लुत्फ़ उठाएँ और एसएचजी और एफपीओ ग्रुप्स को मनोबल बढ़ाने में सहयोग करें।
ये सिर्फ उदयपुर के रहेंगे या राजस्थान से बाहर भी है?
इसमें मैम 50 स्टॉल्स ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं जो कि पूरे राजस्थान से हैं। अपने लगभग हर ज़िले से स्टॉल्स आ रहे हैं। यहाँ पे 50 स्टॉल्स रहेंगे, पूरे राजस्थान के एफपीओ और एसएचजी ग्रुप्स आ रहे हैं। कल कल का जो कल इस उद्घाटन समारोह रहेगा प्रातः 11 बजे, जिसके अंदर कलेक्टर साहब अपने आएंगे और vice chancellor MPUT doctor Ajit Karnatak ji भी प्रोग्राम के अंदर रहेंगे। अगले बाकी बैंकर्स रहेंगे और लाइन डिपार्टमेंट्स के अधिकारी भी सब उपस्थित रहेंगे।
The Scholars Arena, an English medium co-education senior secondary school, pre-nursery to 12th, affiliated to CBSE, well-equipped physics, chemistry, biology and computer lab up to second standard, no school bags, no homework, air-conditioned pre-nursery and nursery classrooms, enabling child to speak fluent English, ensure the best English speaking environment, well-equipped indoor and outdoor game facility, School also ensure full security while pick and drop your child. The Scholars Arena English Medium Senior Secondary School, Savina Bypass, Sector 9, Hiran Magri, Udaipur. Our second branch, New Swami Nagar, 100 Feet Road, Tekri Madadi Link Road, Udaipur.
dungarpur जिले के धम्बोला थाना क्षेत्र के सीमलवाड़ा गांव में एक कुएं में चौदह वर्षीय बालिका का शव मिलने पर क्षेत्र में सनसनी फैल गई। बालिका दो दिन से घर से लापता थी। पुलिस ने मेडिकल बोर्ड से शव का पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया है। वहीं मामला दर्ज करते हुए इसकी जांच भी शुरू कर दी है। धम्बोला थाना पुलिस के मुताबिक सूचना मिली थी कि सिमलवाड़ा गांव के पास एक कुएं में बालिका का शव तैर रहा है। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची तो लोगों की भीड़ जमा थी। पुलिस ने ग्रामीणों की मदद से शव को कुएं से बाहर निकलवाया। पुलिस ने मृतका की पहचान कंबोइया निवासी चौदह वर्षीय रीना पुत्री मोहनलाल पारकी के रूप में की। मृतका की पहचान होने के बाद पुलिस ने परिजनों को सूचना दी। सूचना पर परिजन मौके पर पहुंचे। परिजनों का कहना है कि रीना 18 जून को सुबह 10 बजे घर से निकली थी, इसके बाद वो घर नहीं पहुंची। परिजनों ने काफ़ी तलाश भी की लेकिन उसका कोई सुराग नहीं लगा। इधर पुलिस ने शव को मौके से उठवाकर सीमलवाड़ा अस्पताल के मोर्चरी में पहुंचाया, जहां पर मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम कराकर शव परिजनों को सुपुर्द कर दिया है। मामला दर्ज करने के साथ ही जांच शुरू है। यह आत्महत्या है या और कोई वजह है जिसकी वजह से नाबालिग की मौत हुई है, ये विस्तृत जांच होने के बाद ही पता चल पाएगा।
लाश मिली है जो यहाँ कमुया कमुया निवासी रीना पिता अमृत पारगी की मिली है और वो ये 18 तारीख को घर से निकली थी शिमला में घरेलू काम करने के लिए। तो दो दिन से उनके परिवार वाले ढूंढ रहे थे पर नहीं मिली। आज लाश मिली है। सीआई साहब को फ़ोन किया, आके पूरा जब्ता और ग्रामीणों ने सब मिलके मदद करके आज लाश है वो मोर्चरी में शिमला।
चलते चलते फिर नजर डाल लेते हैं अब तक की टॉप हेडलाइंस पर।
हेडलाइन के प्रायोजक हैं।
डॉक्टर अनुष्का विधि महाविद्यालय कानून के क्षेत्र में अपना मुकाम बनाए।
Pratap Nagar transport Nagar airport road Udaipur.
उदयपुर में गली गली चल रहा सट्टे का अवैध खेल, पुलिस की मिलीभगत या मामूली कार्रवाई से बुलंद सटोरियों के हौसले। आम जन ने भोपालपुरा इलाके का वीडियो बना किया वायरल। मोबाइल और दूसरे इलेक्ट्रिक डिवाइस से बच्चों में हो रही आंखों की बीमारी, नेत्र चिकित्सक चिंतित, सरकार पाठ्यक्रम के जरिए स्कूल में करेगी जागरूक। बेगरिया पुलिस ने पकड़े दो गांजा तस्कर, नाकाबंदी के दौरान बरामद हुआ तीन किलो से ज्यादा गांजा, राजसमंद के रहने वाले हैं दोनों तस्कर। और कलेक्टर की जन सुनवाई में पहुंचे कई परिवादी, राहत का आश्वासन लेकिन काम हो तब बने बात। तो ये थी अब तक की खास खबरें। अपने स्मार्टफोन पर प्रदेश और संभाग की खबरों से अपडेट रहना है तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए पूरी टीम को इजाजत। आप बने न्यूज़ 91 Rajasthan के साथ। टी टाइम में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए।
Prime time bulletin के प्रायोजक हैं।
Earth Skin and Fitness Center.
Bharat का पहला व एकमात्र QAI accredited centre.
US FDA and European Union approved equipments. Earth Building, Madhuban, Udaipur.
ये है चैनल 91 प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज़ 91। न्यूज़ 91, आवाज हम सबकी।